Hello friends, welcome to APTIWIZZ. और आज हम लोग जो आपके साथ सीरीज शुरू करने जा रहे हैं वो INDIAN POLITY की सीरीज जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। जितने भी आप लोगों के competitive exams हैं, चाहे आप एसएससी का एग्जाम ले लीजिए, एचपी ट्रिपल एस बी का ले लीजिए, स्टेट एग्जाम्स ले लीजिए, उन सभी में आपको INDIAN POLITY से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो इस सीरीज में हम टॉपिक वाइज एक एक करके जो है, अ, वो क्वेश्चंस को जो है वो, अ, जो टॉपिक है उनको स्टडी करेंगे, और ताकि आपके जितने भी competitive exams हैं उन सभी में जो क्वेश्चंस आए आप उनको इजीली क्रैक कर पाए। <clears throat> तो चलिए आज का सेशन जो है वो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो हमारे पास आज का टॉपिक है वो है जी DRAFTING OF CONSTITUTION, यानी कि CONSTITUTION को ड्राफ्ट कैसे किया गया था। तो इसके लिए देखिए, अगर हम CONSTITUTION की बात करें तो किसी भी कंट्री का जो CONSTITUTION होता है, अ, वो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। जो भी हमारे पास इंडिपेंडेंट कंट्री है या कोई भी कंट्री जो आजाद है उसका CONSTITUTION होना बहुत ही जरूरी है। CONSTITUTION हमें उसके किसी कंट्री को गवर्न करने के, अ, रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में बताता है। तो CONSTITUTION को बनाने के लिए सबसे पहली जो चीज थी वो थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, यानी कि संविधान सभा। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी ये किस प्लान के तहत आई थी, तो उस प्लान का नाम था जी कैबिनेट मिशन प्लान, यानी कि संविधान सभा को कैबिनेट मिशन प्लान के तहत बनाया गया। और ये जो कैबिनेट मिशन प्लान था ये 16 मई 1946 को हमारे पास आया था। तो पहला क्वेश्चन जो आपको बनता है वो ये बनता है कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली किस प्लान के तहत बनाई गई है, तो कैबिनेट मिशन प्लान की कब बनाई गई थी, तो 16 मई 1946 को बनाई गई थी। इसकी जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी वो हुई थी 9 दिसंबर 1946, यानी कि फर्स्ट मीटिंग के बारे में अगर पूछा जाए तो 9 दिसंबर 1946 आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, this is very important, this is very important point कि जो हमारे CONSTITUTION का आइडिया था वो किसने दिया था। तो अगर CONSTITUTION के आइडिया की बात की जाए तो CONSTITUTION का आइडिया जो था वो एम एन रॉय द्वारा दिया गया था। तो idea was given by M N Roy. Next point जो हमारे पास आता है कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की बात करें तो उसके अंदर हमारे पास टोटल 389 मेंबर्स थे। 389 मेंबर्स में से 292 मेंबर्स प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली से थे और 93 जो थे वो प्रिंसली स्टेट से थे। प्रिंसली स्टेट्स होते हैं जहाँ पे राजा महाराजा काम करते हैं। तो 3 और 2 5, 9 और 9 18, 385 सीट्स होती हैं। इसमें जो 4 सीट्स थी ये ब्रिटिश प्रोविंस से थी। ये याद रखिएगा कि जो बच गई 4 सीटें थी ये ब्रिटिश प्रोविंस की सीटें थी, तब जाके टोटल 389 मेंबर्स जो है वो पूरे होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि इनके ऊपर जो सीट्स अलॉट की गई थी वो सीट जो थी वो 1 टू मिलियन, यानी कि मिलियन का मतलब होता है जी हमारे पास 10 लाख, 10 लाख का 1 मिलियन होता है, तो यानी कि 10 लाख की पॉपुलेशन के ऊपर एक सीट जो थी वो अलॉट की गई थी। और उस टाइम पे एक मुस्लिम सीट्स, सिख सीट और जनरल, इन तीन कम्युनिटीज में सीट्स को डिवाइड किया गया था। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो हमारे पहले चेयरमैन बनाए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के। अगर इनकी बात की जाए तो ये टेम्परेरी चेयरमैन थे, ये परमानेंट चेयरमैन नहीं थे जी, ठीक है। तो वैसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि who was the first chairman, first chairman, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट पॉइंट आता है जी आपके पास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जो थे इनको इलेक्ट किया गया था जी प्रेसिडेंट, और 11 दिसंबर 1946 को इनको प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्ट किया गया था। तो फर्स्ट प्रेसिडेंट अगर पूछा जाए परमानेंट प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले प्रेसिडेंट भी रहे हैं जी, राइट, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के भी, और हमारे इंडिया के पहले प्रेसिडेंट भी यही रहे हैं और लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट भी यही हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है जी कि जो बी एन राव थे, बी एन रॉय इसके क्या अपॉइंट किए गए थे, एडवाइजर अपॉइंट किए थे। देखिए दो नाम याद रखिएगा, एक एम एन रॉय और एक याद रखना है आपने बी एन राव। जो बी एन राव थे ये एडवाइजर थे और एम एन रॉय जो थे इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का आइडिया दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास doctor Bhimrao Ambedkar appointed as chairman of drafting committee. देखिए कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक ड्राफ्ट तैयार किया गया था, जो ड्राफ्ट था वही कॉन्स्टिट्यूशन बाद में उसी को कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में बदला गया। तो जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, जिस कमेटी ने वो ड्राफ्ट तैयार किया था, उसके जो चेयरमैन थे वो बी आर अंबेडकर जी थे। इसीलिए बी आर अंबेडकर जी को फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए जी कि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो 26 नवंबर 1949 को हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था ये बनकर तैयार हो गया, लेकिन इसे लागू जो था वो हमने किया था 26 जनवरी 1950 को। अब ऐसा क्यों हुआ? देखिए 26 जनवरी को हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं? We celebrate Republic day. हम लोग रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं। रिपब्लिक का उल्टा होता है जी मोनार्क। अब मैं दोनों, अ, वर्ड्स का आपको मतलब समझाता हूं। देखिए रिपब्लिक का मतलब होता है जहां पे head of the state is not hereditary, यानी कि अगर इंडिया की बात करें तो हेड ऑफ द स्टेट का मतलब प्रेसिडेंट। तो हमारे इंडिया के जो प्रेसिडेंट है वो हेरिडेटरी नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं है कि जो प्रेसिडेंट बना है आगे उसका बेटा प्रेसिडेंट बनेगा, फिर उनके बेटे का बेटा प्रेसिडेंट बनेगा, फिर उनके बेटे का बेटा, यानी कि इसके ऊपर वंशवाद नहीं है। जो मोनार्क सिस्टम होता है उसमें इस चीज के ऊपर वंशवाद होता है, यानी कि उन्हीं के वंशज जो है वो आगे चलते हैं। लेकिन इंडिया एक रिपब्लिक कंट्री है। इंग्लैंड डेमोक्रेटिक है लेकिन मोनार्क है। इंडिया डेमोक्रेटिक भी है और रिपब्लिक भी है। 26 जनवरी डेट रखने का क्या कारण था कि देखिए 26 जनवरी इसलिए डेट रखी गई क्योंकि हिस्ट्री के अंदर हम लोगों ने इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1929 में और उस अधिवेशन में यह डिसाइड किया कि 26 जनवरी 1930 को सबसे पहले हम लोगों ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी, यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस की मांग की थी। तो इस दिन को यादगार बनाने के लिए, ताकि आगे आने वाली पीढ़ी को यह दिन याद रहे, हम लोगों ने 26 जनवरी 1930 को क्या सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया? Constitution डे और रिपब्लिक डे। नेक्स्ट पॉइंट आता है जी कि टोटल Constitution बनाने के लिए हमें कितना समय लगा। तो अगर हम बात करें तो पूरे का पूरा Constitution 2 साल 11 महीने और 18 दिन में तैयार हुआ था। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि Constitution बनाने के लिए कितना समय लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया जी, अगर हम बात करें तो हम लोगों ने टोटल 60 कंट्रीज का जो Constitution है वो पढ़ा है। 60 कंट्रीज का Constitution पढ़ा, जिस कंट्री की जो बात हमें अच्छी लगी वो हमने रख ली, लेकिन मैक्सिमम पार्ट जो हमारे Constitution का है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही लिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास कि टोटल एक्सपेंडिचर जो हमारे Constitution बनाने में आया था उस टाइम that is 64 lakhs. हमारा जो Constitution है उसके अंदर 395 आर्टिकल्स हैं, 8 शेड्यूल्स हैं और 22 पार्ट्स हैं। इस टाइम पे अगर आप प्रेजेंटली बात करें तो 12 शेड्यूल्स हैं और 25 पार्ट्स हैं। अब थोड़ा सा इस पार्ट्स और आर्टिकल्स के बारे में देख लेते हैं। देखिए आर्टिकल्स एंड पार्ट्स क्या हैं। देखिए जिस तरह से हमारे पास कोई बुक होती है उसी तरह से हमारे पास एक इंडियन Constitution है। बुक को खोलोगे तो बुक के अंदर आपको चैप्टर मिलेंगे। अगर आप इंडियन Constitution को खोलेंगे तो उसके अंदर आपको पार्ट्स मिलेंगे। जिस तरह किताब में चैप्टर होते हैं उसी तरह Constitution में पार्ट्स हैं। तो टोटल 1 से लेके हमारे पास 25 पार्ट्स हैं। जब आप चैप्टर खोलोगे तो चैप्टर्स के अंदर आपको टॉपिक मिलते हैं, हर एक टॉपिक में अलग-अलग बताया जाएगा। पार्ट्स को खोलोगे तो पार्ट्स के अंदर आर्टिकल्स मिलेंगे। हर एक आर्टिकल हर चीज के बारे में बताता है। जैसे आर्टिकल नंबर 1 क्या कहता है, India that is Bharat is a union of state, यानी कि इंडिया जिसे भारतवर्ष कहा गया है ये राज्यों का संघ है, ये आर्टिकल नंबर 1 में कहा गया है। इसी तरह हर एक आर्टिकल हर एक चीज को बहुत अच्छे से डिफाइन करता है। अब जो चीजें चैप्टर्स और आर्टिकल्स में नहीं कवर हो पाई उन्हें हमने कहां डाल दिया, शेड्यूल के अंदर डाल दिया। तो टोटल हमारे पास अगर शेड्यूल की बात की जाए तो कितने शेड्यूल हैं जी, टोटल 12 शेड्यूल हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए जी कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी उसने हमारे नेशनल फ्लैग को 22 जुलाई उन्नीस को अडॉप्ट किया था और इसका जो डिजाइन था ये पिंगली वेंकैया जो आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं इन्होंने इसे डिजाइन किया था। और इंडिया कॉमनवेल्थ नेशन का मेंबर कब बना, 1949 के अंदर जो है इसका मेंबर बना था।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए जी, नेक्स्ट पॉइंट है कि हमने Constitution असेंबली में नेशनल एंथम को 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया था और इसी दिन इन्होंने वंदे मातरम को भी अडॉप्ट किया था। तो ये था आप लोगों के पास आज का सेशन जिसमें हमने DRAFTING OF THE CONSTITUTION को पढ़ा। होप आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और ऐसे वीडियोस वो हमारे चैनल पे देख सकें। Thanks to be the part of APTIWIZZ. जय हिंद, जय भारत।